हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ पालक के कोफ्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने 250 ग्राम पालक को अच्छी तरीके से साफ़ करके छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके इसके अंदर डाल दिया है। हल्दी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और बेसन ऐड करेंगे। मैंने दो बड़े चम्मच बेसन का इस्तेमाल किया है। आप इतने बेसन का इस्तेमाल करें जिसमें कि अच्छी तरीके से डो बन जाए। अब इन सबको अच्छी तरह तरीके से मिक्स करके और इसका एक डो बना लेंगे। मैंने डो तैयार कर लिया है। अब इसमें से थोड़े थोड़े पोर्शन को निकाल के और छोटे छोटे से बॉल बना लेंगे इस तरीके से। मैंने सारे बॉल तैयार कर लिए हैं। अब एक स्टीमर रखेंगे गैस के ऊपर, इसे गरम करेंगे। स्टीमर गरम हो गया है। अब ये जो बॉल बनाए थे सारे बॉल इसके अंदर डाल देंगे। हमें इन्हें स्टीम करना है, हमें इन्हें फ्राई नहीं करना है। थोड़ी देर के बाद चेक कर लेंगे, पाँच मिनट के बाद। अभी अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल गरम हो गया है। अब इसमें एक तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च, जीरा, हींग, दो मीडियम साइज़ के प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसे थोड़ी देर कुक कर लेंगे। अब हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। कुछ लहसुन की कलियाँ हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा, टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च, दस काजू, एक बड़े चम्मच मगज के बीज, एक बड़े साइज़ के टमाटर को काट कर ले लिया है, दो बड़े चम्मच दही ली है। अब इन सब का पेस्ट बना लेंगे। प्याज अच्छी तरीके से कुक हो गए हैं। प्याज को गोल्डन होने तक कुक कर लेना है। अब जो मसाला तैयार किया था उसे इसके अंदर डाल देंगे। जार में थोड़ा सा पानी डाल के इसे खंगाल लें। अब इसमें हल्दी, धनिया पाउडर, जीरे का पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब इसे कवर कर देंगे और मसालों को अच्छी तरीके से कुक होने देंगे।
अब मसाले में से आप देख सकते हैं तेल बाहर को दिखाई देने लगा है मतलब मसाला अच्छी तरीके से कुक हो गया है। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। इसमें एक कप के जितना पानी ऐड करेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें गरम मसाला ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे कवर करेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। चेक करेंगे। अब ग्रेवी में अच्छे से उबाल आना शुरू हो गया है। अब हमने जो बॉल तैयार किए थे पालक के, वो सारे इसके अंदर डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे कवर करके पाँच मिनट इसे और कुक कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर। पाँच मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। हमारी, हमारे कोफ्ते बिल्कुल तैयार हैं। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा करके सर्व करेंगे। अब इसे हरे धनिए से गार्निश करेंगे। हमारे कोफ्ते बिल्कुल तैयार हैं। Thank you for watching.